हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, nalco की तरफ से भी आप लोगों के लिए एक वैकेंसी रिलीज कर दी गई है। आपको पता है nalco बालको ये सब एल्यूमिनियम और कॉपर की एक पी एस यू कंपनी है जो आ, बनाती है, जो राइट। तो इसके लिए बात करते हैं दोस्तों, क्या चीज़ है nalco का। सबसे खास बात, अभी gate दो हज़ार चौबीस का पेपर हुआ है, पर nalco ने gate दो हज़ार चौबीस नहीं, gate दो हज़ार तेईस के थ्रू रिक्रूट कर रही है। तो आपको क्लियर उन्होंने मेंशन किया है थ्रू gate दो हज़ार तेईस। क्या वैकेंसी की खास बात है वो बता देता हूँ। ये एक नवरत्ना पी एस यू कंपनी है दोस्तों। इसके अंदर टोटल मिलाकर अगर मैं वैकेंसी की बात करूं तो दो सौ सतहत्तर टोटल, दो सौ सतहत्तर टोटल वैकेंसी निकल के आई है। सर कौन कौन से डिपार्टमेंट में इसकी वैकेंसी निकली है, तो मैकेनिकल में टोटल एक सौ सत्ताईस, जनरल के लिए बावन, ई डब्ल्यू एस के लिए तेरह, उसके बाद ओ बी सी के लिए चौंतीस, एस टी के लिए आठ, एस सी के लिए बीस और पी डब्ल्यू बी डी के लिए सिक्स। इलेक्ट्रिकल में सौ वैकेंसी आई है, चालीस जनरल के लिए है, दस ई डब्ल्यू एस के लिए है, सत्ताईस ओ बी सी के लिए है, सात एस टी के लिए है, सोलह एस सी के लिए और पी डब्ल्यू डी के लिए पी डब्ल्यू बी डी के लिए पांच। इंस्ट्रूमेंटेशन में बीस वैकेंसी है। मेटलर्जी की अगर बात की जाए तो मेटलर्जी में भी अगर मेटलर्जी की बात की जाए तो उसके अंदर दस वैकेंसी है, केमिकल में तेरह वैकेंसी है, केमिस्ट्री में सात वैकेंसी है। टोटल मिलाकर अगर वैकेंसी की बात की जाए तो दो सौ सतहत्तर वैकेंसी है, जिसमें जनरल के लिए एक सौ सोलह वैकेंसी है, डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट। सर कौन कौन फॉर्म फिल कर सकता है तो उसके लिए ओके। तो दोस्तों full time regular bachelor degree होनी चाहिए, राइट, या फिर टेक्नोलॉजी बीटेक किए होने चाहिए, पैंसठ परसेंट से अबो होनी चाहिए अगर आप जनरल हैं तो, और कैटेगरी लगती है तो पचपन परसेंट से आपके अबो होने चाहिए दोस्तों। इसी के साथ अगर केमिस्ट्री है तो आप एम एस सी अगर केमिस्ट्री में है और A I C with not less than मतलब पैंसठ परसेंट से अबो है तो आप उसके लिए एलिजिबल होंगे। Candidate in the final year of their engineering post graduate for the chemistry discipline may also eligible, right, okay. अच्छा, इसके लिए तो बोला है, पर बीटेक के लिए अगर बात की जाए तो यहां पर देखते हैं, आ, बोला गया है some arrived aggregate percentage, no rounding after done. अच्छा, ये तो परसेंटेज की बात की गई। अब देखिएगा दोस्तों यहाँ पर irrespective of the weightage given any particular semester year of the institute, ठीक है, total maximum marks, total marks obtained by, इसके अंदर अभी फाइनल ईयर ये मेंशन नहीं किया गया, फाइनल ईयर वाले बीटेक वाले एलिजिबल हैं कि नहीं है इसके लिए। चलिए कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर डिसिप्लिन की बात की जाए, मैकेनिकल में मैकेनिकल वाले भी और प्रोडक्शन इंजीनियरिंग वाले भी एलिजिबल हैं, इलेक्ट्रिकल में इलेक्ट्रिकल और पावर इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग वाले एलिजिबल हैं। इंस्ट्रूमेंटेशन के अंदर जो वैकेंसी थी उसमें electronics, instrumentation, telecom, electrical engineering वाले फिल कर सकते हैं। मेटलर्जिकल में मेटलर्जी वाले ही फिल कर सकते हैं, केमिकल में केमिकल वाले कर सकते हैं और केमिस्ट्री में M S C in chemistry A I C कर सकते हैं। एज लिमिट दोस्तों इसकी तीस साल दे रखी है, दो चार दो हज़ार चौबीस तक आपकी अपर एज लिमिट जो है वो थर्टी ईयर्स होनी चाहिए।
सर सिलेक्शन का प्रोसेस क्या है फिर से मैं बता दूं, gate दो हज़ार तेईस के थ्रू ये सेलेक्ट कर रहे हैं और उसके बाद आपका फॉलोइंग आपके पास इंटरव्यू होगा। तो रिटर्न होगा, रिटर्न नहीं होगा क्योंकि gate दो हज़ार तेईस के स्कोर के बेसिस पे ही होगा। अगर आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट और आपने पिछले साल gate लिखा था तो आप उसके बेसिस पे इसको एक फॉर्म फिल कर सकते हैं दोस्तों। Declaration of engineering discipline second right secondly the valid GATE score होना चाहिए दो हज़ार तेईस में। एलिजिबिलिटी के देखो ए और बी दोनों ही होने चाहिए। कौन कौन से, एक तो जो आपके परसेंटेज के क्राइटेरिया है वो सारे फुलफिल होने चाहिए और जो क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया वो फुलफिल होना चाहिए और gate का स्कोर होना चाहिए वो आपके पास आ, आपके पास होना चाहिए। अगर दोनों ही फुल होता है तो आप कर सकते हैं। फाइनल सिलेक्शन की अगर बात की जाए दोस्तों तो समझिएगा, the final selection of the candidate will be based on the marks secured in GATE two zero two three and their performance in the personal interview. The weightage assigned for the GATE marks and the personal interview are ninety percent and ten percent respectively. यानी gate में कितने आपके मार्क्स आए, क्या आपकी रैंक आई, क्या gate स्कोर है, नब्बे परसेंट उसी के बेसिस पे सिलेक्शन होगा और टेन परसेंट वेटेज रखा गया आप जो इंटरव्यू देंगे, जो पर्सनल इंटरव्यू होगा उसके बेसिस पर। इसी के साथ दोस्तों पे स्केल सेम ही है। पे स्केल की बात की जाए तो forty thousand to one lakh forty thousand की पे स्केल है। ओके, और अगर आप ट्रेनिंग के बाद इवन ग्रेड में जो पे स्केल होती है वो सिक्सटी थाउजेंड से लेकर one lakh eighty thousand right होता है जो आपका लिमिट होगी। अच्छा, यहां पर आपके पास बॉन्ड भी होगा I think, एक बार चेक कर लेते हैं। सर्विस एग्रीमेंट बॉन्ड, ये हर एक पी एस यू जो है वो सर्विस एग्रीमेंट बॉन्ड फिल करवाता ही है। इसका तीन लाख से लेकर चार लाख के बीच में आपका सर्विस एग्रीमेंट बॉन्ड होगा। यानी आप ट्रेनिंग कंप्लीट करके अगर आप सर्व नहीं करते हो, आप छोड़ देते हो, तो आपको इतना पैसा इस कंपनी को आपको देना होगा बॉन्ड तोड़ने के लिए। एप्लीकेशन फी जो है दोस्तों फाइव हंड्रेड रुपीज रखी गई है, राइट, जनरल के लिए, ओ बी सी के लिए, ई डब्ल्यू एस के लिए, और हंड्रेड रुपीज रखी गई है जो कैटेगरी के अंदर आते हैं उनके लिए दोस्तों। लास्ट डेट की भी बात कर लेता हूं उसके लिए nalco की ऑफिशियल वेबसाइट है जहां पर जाकर आपको फॉर्म फिल करना होगा, W W W dot N A L C O India dot com, और अप्लाई वहीं पे आपको अप्लाई करना होगा। इसी के साथ दोस्तों लास्ट डेट भी देख लेते हैं कि कब इसकी लास्ट डेट है, आपको दिखाई दे रहा होगा। फॉर्म अभी स्टार्ट नहीं हुए, form will start from the fourth of March, right. The fourth of March दो हज़ार चौबीस से फॉर्म स्टार्ट होंगे दस बजे के बाद, और लास्ट डेट जो होगी वो दो अप्रैल होगी। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि N K N A L C O NALCO के अंदर अगर आप लोग प्लेस होना चाहते हो तो इसका फॉर्म जरूर भरिएगा। अच्छी खासी वैकेंसी है, जनरली इसमें कोर ब्रांच के लिए वैकेंसी आती है, तो कोर ब्रांच के लिए वैकेंसी आई है, right. All the very best, जय हिंद दोस्तों।